हेलो दोस्तों, मैं आप सबका अपने यूट्यूब चैनल शिव शक्ति पर बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे से होंगे दोस्तों, बहुत प्यार से रह रहे होंगे। दोस्तों, मैंने पिछले वीडियो में आपको ये बताया कि हम हमारा जो लाइफ होता है उसमें हम हमसे तीन तरह के लोग मिलते हैं। पहला होता है कार्मिक, दूसरा होता है सोलमेट, तीसरा होता है ट्विन फ्लेम। मैंने पी मैंने पिछले दो वीडियो में बताया है, पहला कार्मिक का वीडियो बनाया, आप देख लो जाके, सोलमेट का बनाया आप उसको भी देख लो, और ये तीसरा है ट्विन फ्लेम का। दोस्तों बाक वो दोनों रिश्ते से ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप होता है ये twin flame relationship का। दोस्तों, ये ट्विन फ्लेम है क्या, इसका भी मैंने वीडियो बनाया है, अगर आपको देखना है तो आप पीछे हमारे वीडियो में जाकर देख सकते हो। दोस्तों दोस्तों twin flame twin twin flame दो जुड़वा आत्माओं को कहा जाता है। जुड़वा आत्माओं का मतलब मतलब कि एक ही सोल का दो पार्ट, एक ही सोल का दो पार्ट, आधा आधा। अगर मैं ट्विन फ्लेम का उदाहरण लूँ तो शिव शक्ति, शिव शक्ति सबसे बड़ा उदाहरण है ट्विन फ्लेम का, जो अर्धनारीश्वर है, आधा नर और आधा स्त्री, आधा नर आधा नारी। तो दोस्तों चलते हैं इसके साइन पर कि ये ट्विन फ्लेम क्या होते हैं। दोस्तों ट्विन फ्लेम आपके ही सोल के हिस्से होते हैं और इनका आपके लाइफ में आने का मतलब आपकी जो स्पिरिचुअल लाइफ है उसकी ग्रोथ की जाए और आपका जो soul purpose है, सोल मिशन है, जिसको आप यहाँ पर पूरा करने आए हो, उसको आप याद करो, समझो, बुझो और उसको फुलफिल करो। ठीक है दोस्तों। और यह आपको अवेकन कर अवेकन करते हैं, मतलब उनके आने के बाद आपकी यह स्पिरिचुअल अवेकनिंग होती है। ये जो स्पिरिचुअल अवेकनिंग होती है हमारी, ये हमारी सोल के लिए बहुत ज़रूरी है। उसके बाद हम सोल से अलाइन होना स्टार्ट होते हैं, क्योंकि उससे पहले हम थ्री डी प्ले पर जी रहे होते हैं अपनी बॉडी के साथ, बॉडी को ही देख रहे होते हैं। अब उसके बाद जब अवेकनिंग होती है तो सोल के साथ हमारा रिश्ता होता है, क्योंकि यह एक सोल का ही रिश्ता होता है। ठीक है दोस्तों, यह सोलमेट की तरह ही होता है, बट थोड़ा उससे अलग होता है। यह सोल का रिश्ता है, इसलिए यह सोलमेट का रिश्ता से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रिश्ता होता है दोस्तों। दोस्तों यह आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ और soul purpose को पूरा करने के लिए ही आता है। ट्विन फ्लेम के आने से आपके अंदर जो फियर होता है उसको वो मिरर करता है। दोस्तों ट्विन फ्लेम हमारे मिरर होते हैं। जैसे कि आपने अपना चेहरा आईने में देखते हो, तो आप अपने आईने में अपना चेहरा देखो तो आप खुद को नहीं, आप अपने ट्विन फ्लेम को ही देखोगे, क्योंकि आपका ट्विन फ्लेम आपके सोल का ही दूसरा पार्ट है। भले उसने बॉडी अलग ली है, बट उसके अंदर जो सोल है वो आपकी सोल का आधा हिस्सा है, तो वो हमें बहुत मिरर करते हैं दोस्तों। दोस्तों आ, जो आपकी जो आपकी स्ट्रेंथ होती है, वो आपके ट्विन की, ट्विन फ्लेम की वीकनेस होती है और जो उनकी स्ट्रेंथ होती है, वो आपकी वीकनेस होगी। जैसे कि अगर वो फाइनेंशियल बहुत ज़्यादा स्टेबली स्टेबल हैं तो आप फाइनेंशियल स्टेबल नहीं होंगे, ठीक है? मान लीजिए उनकी मैथ बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो आपकी मैथ वीक होगी। वो पढ़ने में बहुत ज़्यादा मतलब ये टॉपर होंगे तो आपकी पढ़ाई पढ़ाई आपकी भी अच्छी होगी, बट आपको उतना मन नहीं लगता होगा पढ़ने में। तो बस यही है। आप वो बहुत फ्रीडम वाले होते हैं, आप उतनी फ्रीडम वाले नहीं होते हैं। बस यही है। दोस्तों, आपका ट्विन आपकी वीकनेस को मिरर करता है और यह यह यदि आप मिरर में खुद को देखते हो तो आपको आपका ट्विन ही नज़र आता है, ठीक है? आपका ट्विन आपको पूरी तरह से बदलता है, पूरी तरह से। ये छोटा मोटा रिलेशनशिप नहीं होता है। पास्ट लाइफ के कर्मा से लेकर इस जन्म तक आपको किन किन लोगों ने क्या क्या वुंड दिया है, उन सबको क्लियर करने का यह रिश्ता होता है। यह काफ़ी बहुत ही ब्यूटीफुल रिलेशनशिप भी होता है दोस्तों, लेकिन काफ़ी पेनफुल भी होता है। तो आशा करती हूँ आप समझ गए होंगे ट्विन फ्लेम क्या होता है। राधे राधे दोस्तों।